Hello everyone, welcome to Boson Meditech and I am Rabinder Pathak. आज मैं आपको बताने वाला हूं Andijan State Medical Institute versus Samarkand State Medical University. मैं फैंसी बातों में कभी बिलीव नहीं करता, मैं फैक्ट और ग्राउंड रियलिटी में ट्रस्ट करता हूं। और Andijan State Medical Institute versus Samarkand State Medical University का क्या ग्राउंड रियलिटी है, क्या फैक्ट है, आज मैं आपको क्रिस्टल क्लियर ट्रांसपेरेंसी के साथ बताऊंगा। जैसे कि आप लोगों की एक्सपेक्टेशन होती है हमसे कि हम आपको जो भी है ग्राउंड रियलिटी फैक्ट सच बताएं, क्योंकि कुछ फैक्ट आप सोशल मीडिया, विकीपीडिया से नॉलेज गेन कर लेते हैं, लेकिन ग्राउंड रियलिटी तो आप हमसे ही एक्सपेक्ट करते हैं कि हम आपको क्रिस्टल क्लियर बताएं, सो that आप सही डिसीजन ले सके कि कौन सी यूनिवर्सिटी आपको सिलेक्ट करना चाहिए। तो जैसे आपकी एक्सपेक्टेशन है हमसे boson meditech से, एज it मैं आपको आज सारी इंफॉर्मेशन क्रिस्टल क्लियर प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। जितना मैंने वहां पे जाके ऑब्जर्व किया है, देखा है, बच्चों का फीडबैक है, सारी चीज़ें एज it मैं आज आपको बताने वाला हूं। वीडियो को लास्ट तक देखें सो that आप डिसीजन ले सकें। हम हमेशा आपको सजेस्ट करते हैं। अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और एडमिशन के लिए आप हमें डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं। बात करें Samarkand State Medical University versus Andijan State Medical Institute. Fact, Andijan State Medical Institute institute है, Samarkand State Medical University university है। इससे आप कितना इफेक्ट होते हैं? कुछ भी नहीं, because आप MBBS की स्टडी करने जा रहे हैं, मेडिसिन की स्टडी करने जा रहे हैं। इंस्टीट्यूट में जाए या यूनिवर्सिटी में जाए, आप तो MBBS पढ़ रहे हैं ना। यूनिवर्सिटी होने से या इंस्टीट्यूट होने से आपके स्टडी में कितना फ़र्क पड़ता है? अगर आप ये देखें तो आप ये देखिए कि स्टूडेंट टीचर रेशियो कहाँ का ज़्यादा अच्छा है, कितने फ्लुएंट इंग्लिश बोलने वाले Faculty कहाँ हैं, सो that आपके डाउट अच्छे से क्लियर हो। स्टूडेंट टीचर रेशियो, आपको बेसिक फैसिलिटी कहाँ अच्छी मिल रही है, क्लिनिकल कहाँ आपका अच्छा हो रहा है, ओवर क्राउड कहाँ है और कहाँ नहीं है, ये मैटर करता है। और इन चीज़ों से आप इफेक्ट होंगे। इंस्टीट्यूट और यूनिवर्सिटी से क्या इफेक्ट होंगे? इंडिया का सबसे बड़ा इंस्टीट्यूट एम्स है, All India Institute of Medical Science, AIIMS institute है। और हम सब जानते हैं इंस्टीट्यूट एम्स का जो स्टैंडर्ड है वो कहाँ स्टैंड करता है इंडिया में। तो ये तो फर्स्ट फैक्ट था। Second, rank, Samarkand State Medical University का रैंक वन है, Andijan State Medical Institute का रैंक फिफ्टीन है। ये रैंक उनको कैसे मिला?
उनके लोकल स्टूडेंट जो अभी तक पास आउट हुए होंगे, ग्रेजुएट हुए होंगे, वो उनके लोकल लैंग्वेज में पढ़ के निकले होंगे, उनके कंट्री में वो जो भी चीज़ें हैं वहाँ उन पैरामीटर पे कंपेयर किया है ना उनको। अगर वहाँ पे लोकल फैकल्टी अच्छे उज्बेक लैंग्वेज में पढ़ा रहे हैं तो ये ज़रूरी नहीं है ना कि उसी स्टैंडर्ड का इंग्लिश फैकल्टी भी है जिनकी इंग्लिश अच्छी होगी। ये तो ग्राउंड रियलिटी चेक करने के बाद पता लगेगा। तो एज ए इंटरनेशनल स्टूडेंट्स आपको तो ये देखना है, रैंक देखने से पहले फैसिलिटी, क्लिनिकल स्टडी ये देखिए। ये अगर आप कंपेयर करेंगे तो एंडीजन का अच्छा है। उसका रीजन मैं बताता हूँ। एंडीजन में ओवर क्राउड नहीं है, समरकंद में ओवर क्राउड है, बहुत ट्रांसफ़र हुए हैं, स्टूडेंट टीचर रेशियो इतना अच्छा नहीं है जितना एंडीजन का है, ये फैक्ट है। थर्ड अगर हम बात करें clinical exposure, clinical exposure depend करता है Population पे, और Population समरकंद की ज़्यादा है। फाइव लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड लोग समरकंद सिटी में रहते हैं। एंडीजन सिटी में साढ़े चार लाख के आसपास लोग रहते हैं। इसके बावजूद एंडीजन में Clinical Exposure आपका अच्छा होता है। उसका रीजन है एंडीजन में सबसे ज़्यादा Hospitals का होना। एक जनवरी 2021 के सर्वे के अकॉर्डिंग एंडीजन रीजन में एक सौ बावन हॉस्पिटल है, ताशकंद में एक सौ सैंतालीस हॉस्पिटल है और समरकंद में एक सौ नौ हॉस्पिटल है। अब पेशेंट फ्लो तो Population से आएगा, तो Population अगर समरकंद में ज़्यादा है और एंडीजन में कम है, फिर भी पेशेंट फ्लो एंडीजन का कैसे ज़्यादा है? उसका रीजन है किर्गिस्तान बॉर्डर का पास में होना। किर्गिस्तान में इतने अच्छे Hospitals नहीं हैं, हेल्थ सिस्टम नहीं है वहाँ पे इतना अच्छा उनका, तो वहाँ के भी जो बॉर्डर एरिया के विलेज हैं, टाउन हैं, वहाँ के भी पेशेंट एंडीजन रीजन में आते हैं। साथ के साथ ताशकंद से जब आप चलेंगे एंडीजन की तरफ, सौ किलोमीटर उधर चले गए, तो ज़्यादातर पेशेंट ताशकंद आने की बजाय एंडीजन में जाना प्रेफर करते हैं। ये रीजन है पेशेंट फ्लो अच्छा होने का। Hospitals की अगर बात करें तो हॉस्पिटल तो सबसे ज़्यादा एंडीजन में है ही, जैसे कि सर्वे में बताया गया है। उसके बाद अगर अपने इनके इन यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट अपने हॉस्पिटल देखें तो Samarkand State Medical University का हॉस्पिटल कवास्की में मैं पर्सनली विजिट किया हूँ और वहाँ मैंने देखा है। इंडिजन के भी अपने 600 प्लस बेड के दो हॉस्पिटल है, उसमें भी पर्सनली विजिट किया है। Patient flow no doubt Andijan का ज़्यादा रहता है, क्लिनिकल आपका एंडीजन में ज़्यादा अच्छा है एज कंपेयर टू समरकंद, ये आपको समझना पड़ेगा। और साथ के साथ जैसे मैंने बताया ओवर क्राउड एंडी समरकंद में ज़्यादा है क्योंकि वहाँ ट्रांसफ़र बहुत ज़्यादा हुए, तो आपको काफ़ी ऐसी फैसिलिटी है जो प्रॉपर प्रोवाइड नहीं की जा रही है। अब अगर हम बात करें स्टूडेंट टीचर रेशियो का, तो वो भी एंडीजन में ज़्यादा अच्छा है, because over crowd नहीं है, ट्रांसफ़र एंडीजन ने लिया ही नहीं, ना यूक्रेन से ना चाइना से कहीं से, तो इनका जो एक एजुकेशन का स्टैंडर्ड था वो इन्होंने मेंटेन रखा। एंडीजन के कंपैरिजन देखें तो समरकंद हो या बाकी यूनिवर्सिटीज़ जो Uzbekistan की, वहाँ बहुत ट्रांसफ़र हुए हैं नो डाउट, और इस वजह से वहाँ ओवर क्राउड है, हॉस्टल्स वगैरह की फैसिलिटी जो है उसकी कंप्लेंट आ रही है बच्चों की। अब हम बात करते हैं हॉस्टल फैसिलिटी की। हॉस्टल फैसिलिटी भी देखें तो एंडीजन में भी आपको मस्ट है फर्स्ट ईयर हॉस्टल में रहे, और समरकंद में भी मस्ट है आप हॉस्टल में रहें फर्स्ट ईयर। लेकिन अगर हॉस्टल फैसिलिटी की बात करें तो एंडीजन के हॉस्टल्स अच्छे हैं। अभी अप्रैल मंथ में इनॉग्रेशन हुआ था, हॉस्टल में आपको two seater, three seater, four seater rooms provide की जा रही है। उसके साथ सेल्फ कुकिंग, हर फ्लोर पे आपको किचन प्रोवाइड किया गया है कि अगर आप मेस में नहीं खाना खा रहे हैं, मेस ज्वाइन नहीं करना है, किचन आप खुद से सेल्फ कुकिंग कीजिए, किचन आप यूज कीजिए। लेकिन समरकंद में ऐसी फैसिलिटी नहीं है, ये आप समझिए। वहाँ आपने छः साल अगर हॉस्टल में रहना है तो आपके लिए मस्ट है कि आप मेस में खाना खाइए। फर्स्ट ईयर तो मस्ट है ही मेस, और आपको एक साल का पैसा first year twelve hundred dollar ten month का आपको सितंबर जब भी आप जाएंगे फर्स्ट टाइम में ही देना है। ऐसा आपके साथ एंडीजन में नहीं है। तो यहाँ आपका बजट फ़र्क पड़ता है। अगर आपका बजट इतना ज़्यादा नहीं है, आप सोचते हैं कि बजट थोड़ा आपका आपके अफोर्ड आपके बजट में हो, अफोर्डेबल हो, तो आप Andijan State Medical Institute अच्छा है आपके लिए, क्योंकि एक साथ ही आप एक लाख रुपए दे रहे हैं दस महीने का, दस हज़ार के हिसाब से आप समझ रहे हैं दस हज़ार का खाना कितना खाता है बच्चा। खुद से सेल्फ कुकिंग करेंगे आप तो आप चार पाँच हज़ार महीने का खाएंगे, तो आप कहीं ना कहीं एंडीजन से जो बजट है वो समरकंद में आपका ज़्यादा होता है, because वहाँ पे अगर पचास हज़ार सेल्फ कुकिंग में जा रहा है तो एक लाख रुपए मैस में जा रहा है, तो छः साल में तीन लाख रुपए आपके बजट समरकंद में ज़्यादा होता है। और मैस के खाने का स्टैंडर्ड क्या है वो तो सबको पता है, जहाँ दो सौ ढाई सौ बच्चों का एक साथ खाना बनता है वहाँ कितना आप छः साल तक खा पाएंगे हम अच्छे से समझते हैं। अगर आपको सेल्फ कुकिंग करनी है तो आप बाहर अपार्टमेंट या फ्लैट लीजिए, तो वहाँ आपका बजट इंक्रीज हो जाएगा। हॉस्टल में छः सौ डॉलर आप ईयरली दे रहे हैं, वहाँ आपको मंथली चार सौ साढ़े तीन सौ डॉलर पे करना होता है फ्लैट का, अपार्टमेंट का। दो तीन बच्चे मिल के आप लेते हैं तब भी बारह सौ से पंद्रह सौ डॉलर एक बच्चे के हिस्से में आता है। तो आप समझ लीजिए छः सौ और बारह सौ से पंद्रह सौ बिल्कुल ही डबल हो गया बजट। तो यहाँ आपको या तो हॉस्टल में रह के मैस ज्वाइन करना पड़ेगा या फिर बाहर जाके अपना बजट इंक्रीज करना है। ये फ़र्क है समरकंद और एंडीजन के फैसिलिटी में, जो आपको कोई नहीं बताता होगा ज़्यादा। मैं आपको हर उस पॉइंट ऑफ व्यू से बताना चाहता हूँ कि जो चीज़ें आपको इफ़ेक्ट करती हो, ऐसा नहीं है कि दो दिन जाने के बाद आपको पता लगे ये चीज़ें आपके लिए सरप्राइज हो। आप समरकंद में बोलेंगे वहाँ हम आपका एडमिशन कराएंगे, एंडीजन में बोलिए वहाँ कराएंगे, ताशकंद में बोलेंगे वहाँ कराइए, वहाँ कराएंगे, लेकिन सारी बातें आपको बताने के बाद। अगर हम बजट की बात करें तो आपको बजट बताया जाता है कि समरकंद का और एंडीजन का इक्वल है, गलत है। दो से तीन लाख रुपए आप एंडीजन में सेव कर सकते हैं।
समरकंद में ऐसा नहीं है, मैस मैंडेटरी है, नहीं तो फ्लैट का देंगे। बहुत सारी चीज़ें हैं, डिटेल्स में मैं जाके कितना बताऊं पॉसिबल नहीं है मेरे लिए भी, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। अब बात करते हैं यूनिवर्सिटी बच्चों को कहाँ परेशान करती है और कहाँ नहीं करती है। यूनिवर्सिटी दोनों जगह बच्चों को परेशान नहीं करती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि समरकंद में यूनिवर्सिटी आपके सपोर्ट में रहती है। अभी लास्ट ईयर काफ़ी बच्चों को रातों रात हॉस्टल से निकाल दिए गए थे। इंडियन लोग कंसल्टेंसी पाकिस्तानियों के साथ काम कर रहे थे, उनका आपस में बना नहीं, अपने उनके इंटरनल इशूज़ थे, लेकिन यूनिवर्सिटी ने कुछ भी ऐसा नहीं किया कि चलो ठीक है ऐसा आगे से नहीं होना चाहिए फ्यूचर में, बच्चों की फ़ीस पे नहीं गई, कोई कैश ले रहा है, कोई कुछ ले रहा है। ये बहुत सारी चीज़ें हैं, ग्राउंड लेवल पे जाएंगे तो आपको पता लगेगा, डिटेल्स में मैं यहाँ पे भी नहीं जाना चाहूँगा। अब बात करें अगर लाइब्रेरी की, तो library Andijan state medical institute की भी काफ़ी बड़ी है और समरकंद की भी काफ़ी बड़ी है, पर बुक्स ज़्यादा है Andijan State Medical Institute के लाइब्रेरी में है, काफ़ी बड़ी लाइब्रेरी है, ह्यूज लाइब्रेरी है, इंडियन ऑथर्स के बुक हैं, डिजिटल लाइब्रेरी भी है और फिजिकल लाइब्रेरी भी है। कैंपस काफ़ी बड़ा है Andijan State Medical Institute का एज कंपेयर टू समरकंद। आप देखते हैं वीडियो में कि समरकंद का कैंपस काफ़ी बड़ा लग रहा है, वो है इस तरह से बना हुआ, लेकिन आप वहाँ जाएंगे तो आपको पता लगेगा एंडीजन का एनेक्सा बिल्डिंग अलग है, जितना बड़ी बिल्डिंग है ना समरकंद का एक, उससे ज़्यादा बड़ी बिल्डिंग एनेक्सा की है। आपस में पूरा जो कैंपस है और उसके हॉस्टल वगैरह सब एक साथ है। इंटरनेशनल जो डिपार्टमेंट, जो दूसरी बिल्डिंग है जिसके ज़्यादातर आप लोग वीडियोस देखते हैं जहाँ गेट पे एंडीजन लिखा हुआ है, वो दूसरी उसका कैंपस है और वो भी कैंपस काफ़ी बड़ा है, आपको वीडियो में आगे से दिखाया जाता है, पीछे पूरा जाएंगे तो बहुत बड़ा कैंपस है। ये चीज़ें और Andijan day by day, month by month अपने आप को और डेवलप करती हुई जा रही, क्योंकि उनको काफ़ी अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट मिला है उनकी गवर्नमेंट से, और अभी नई बिल्डिंग्स, नई हॉस्टल बनी रहे हैं वहाँ पे। सिटी की देखें तो डेवलप ज़्यादा एंडीजन है। ये सारी चीज़ें तो आप गूगल पे भी चेक कर सकते हैं। मॉल्स आप देखिए किस सिटी में कितने मॉल्स हैं, कितने हॉस्पिटल हैं, ये सारी चीज़ें आप देखेंगे तो आपको इनसे पता लगेगा कि कौन सी सिटी कितनी डेवलप है। बात करें तो ताशकंद से Samarkand state medical university, Samarkand की जो डिस्टेंस है अराउंड 306 किलोमीटर है। एंडीजन सिटी की जो डिस्टेंस है वो अराउंड 350 किलोमीटर है। इससे क्या फ़र्क पड़ता है, 50 किलोमीटर, 100 किलोमीटर भी हो, 150 किलोमीटर हो, तो क्या फ़र्क पड़ता है। आप कौन सा रोज़ रोज़ समरकंद से ताशकंद जाएंगे या एंडीजन से ताशकंद जाएंगे? साल में एक बार, दो बार, पाँच बार, छः बार आएंगे जाएंगे। अगर इतना भी जाते आते तो मुझे नहीं लगता कि ये 50 किलोमीटर या 100 किलोमीटर की जो डिस्टेंस है इससे आपको कोई फ़र्क पड़ता हो। सिटी की कनेक्टिविटी की अगर बात करें तो ऑलमोस्ट सिमिलर है, दोनों ही सिटी में ताशकंद से आपको ट्रेन मिल जाती है, टैक्सी से आ जा सकते हैं। कनेक्टिविटी दोनों सिटी की अच्छी है ताशकंद से।
और बाकी पूरे Uzbekistan में ओवरऑल लोग काफ़ी अच्छे हैं। तो ये किसी यूनिवर्सिटी या पर्सनल किसी सिटी का मैं आपको नहीं बोलूँगा कि वहाँ अच्छा है या वहाँ अच्छा नहीं है। लोग आपको सभी जगह अच्छे मिलेंगे, इंडियंस की काफ़ी रिस्पेक्ट करते हैं, नो डाउट। बाकी बहुत इंडियन स्टूडेंट्स अभी सभी यूनिवर्सिटी में, चाहे वो समरकंद हो चाहे ताशकंद हो, एंडीजन हो, लेकिन ओवर क्राउड बाकी जगह है बिकॉज वहाँ काफ़ी ट्रांसफ़र के स्टूडेंट गए हैं जो कि एंडीजन में नहीं है। तो इसलिए एंडीजन में आपकी सभी वो फैसिलिटी आपको ईजिली मिल जाती है जो आपको मिलनी चाहिए। कंपेयर ऐसे करते हैं ग्राउंड लेवल पे, फैक्ट विकीपीडिया या सोशल मीडिया से चीज़ें लेके मैं आपको बता दूं तो ये तो ऊपर ऊपर की बातें हुई ना, अंदर क्या हो रहा है, एक बच्चे को क्या चाहिए, बच्चा कैसा रह रहा है, ये तो आपको वही बता सकता है जो इन सभी जगह पर्सनली विजिट किया है, जैसे कि हम। और भी बहुत कुछ है, अगर आप पर्सनली और डिटेल में जाना चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव हो तो वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और एडमिशन के लिए आप मुझे डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं। हमारी सभी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। Thank you for watching.